हेलो विवर्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल आज मैं आपको बताती हूँ, चानाक्य द्वारा बताई हुई कुछ नीतियां, जिन पर पूरा का पूरा विध्यार्ती जीवन आधारित है अगर आप इन नीतियों का पालन करते हैं, तो आप जीवन में सफल हो सकते हैं ये नीतियां आपको जीवन के हर शेत्र में कामयाब बनाएंगी अगर आपका विध्यार्थी जीवन काम्याब रहता है तो सीधी सी बात है आगे चल कर भी आपको काम्याबी अवश्य मिलेगी तो चलिए जान लेते हैं कौन सी हैं वो नीतियां जिनका आपको पालन करना चाहिए सबसे पहली नियती है सजना सवरना जिस विध्यार्थी का मन साथ सिंगार पर होता है उसके दिमाग में कुछ और नहीं आता उसके दिमाग में हमेशा सौंदरे, पहनावे, रहन श्रहन के बारे में ही बाते चलती रहती है साथ सिंगार के बारे में सोचने वाला व्यक्ति कभी भी एक जगे ध्यान केंद्रित करके विध्या प्रात नहीं कर सकता दूसरा स्वादिस्ट पदार्थ अगर आप स्वादिस्ट भोजन खाने के शौकीन हैं तो आप अपनी जीप पर थोड़ा सा कंट्रोल कर लेजिए आप हमेशा कुछ न कुछ खाने पीने के बारे में ही सोचते रहते हैं तीसरी नियती है आप अपनी शरीर की सेवा पे ज़ादा ध्यान ना दे मनुश्य को विध्याती जीवन में अपने आने वाली कटनाईयों पर कम और विध्या पर ज़ादा ध्यान देना चाहिए आप ठक गए हैं बहुत ज़ादा तो आप थोड़ा सा रेस्ट ले लें लेकिन ऐसा नहीं है कि उस समय आप विध्या को त्यागी दें और पढ़ना बंद कर दें थोड़ा सा रेस्ट लेने के बाद आप दुबारे से पढ़ना शुरू कर दें चोथी नियती है नीद अगर आप नीद के ज़्यादा शौकीन है आप बहुत ज़्यादा सोते हैं तो आप इस पर थोड़ा सा कंट्रोल कीजिए सोना सेहत के लिए अच्छा है लेकिन इतना ज़्यादा भी सोना नहीं चाहिए कि वो आपकी किस्मत ही बिगाड़ दे करने में कोई भी रुची नहीं दिखाते इसलिए आप अपनी नीद का त्याग कीजिए और पूरी तरह से शिक्षा ग्रहन कीजिए हसी मजाग विद्यार्ती जीवन का सबसे महत्पूर्ण गुण होता है गंभीर्ता विद्यार्ती को शिक्षा और सफलता पाने के लिए इसे अपनाना चाहिए जो विद्यारती सारा समय हसी मजाग में अपना समय बरबाद करते हैं वो जीवन में कभी भी सफलता प्रात नहीं कर सकते छटा है दूसरे कामों में ज़्यादा इंटरस्ट लेना चाहिए अपनी विध्या की तरफ जादा ध्यान देना चाहिए अपनी पढ़ाई लिखाई पर ध्यान देंगे तो ही वो जीवन में सफल हो पाएंगे। कि साथवी नियती है क्रोथ, क्रोथ से मनुष्ये का मन हमेशा ही अशान्त रहता है, विध्या प्राप्त करने के लिए मन का शान और एक चित होना बहुत ही ज़ादा जरूरी है, अशान्त मन से कोई भी मनुश्य ज्यान को केवल सुन सकता है, उसे कभी भी समझ नहीं पाएगा, ना ही उसका पालन अपने जीवन में कर पाएगा, आठवी नियती है लोग, लालजी इंसान हर वक्त दूसरों की वस्तु पाने की कोशिश में रहता है, कोई ना कोई योजना बनाता रहता है कि किस परकार किसी और की वस्तु उसे मिल सके, ऐसा विध्यारती कभी भी अपनी विध्या के बारे में सतर्क नहीं रहता, और अपना सारा समय अपने लालज को पूरा करने में ही गवा देता है, तो दोस्तों, आज मैंने आपको चाने की कुछ नीतियां बताई हैं, जिने अपना कर आप अपना जीवन साकार कर सकते हैं, अपने विध्यारती जीवन को सफल बना सकते हैं, अगर आपको मेरे द्वारा दी ना भूले धन्यवाद